हेलो फ्रेंज वेलकम बैक तो मैं चैनल तो आज है थरस्टे मॉर्णिंग और मैं अभी सुबह उटके अपना बैट ठीक कर रही हो सुबह उटके मेरा यही काम होता है प्रेंज आपको मेरे हिंदी थोड़ा अजीब लग सकती है क्योंकि यहाँ पे लोग जादा हिंदी नहीं बोलती है तो जैसे तैसे बोलने से ही चल जाता है और हाँ यहाँ पे देखिए मेरा में जार रही हूँ क्योंकि पेशिट में कल ही चेंज किया था तो आज पेशिट ने चेंज कर रही हूँ यह मेरा लगबग हो ही गया है और अभी में सब काम दीरे दीरे खतम करूंगे अभी में दूसरी कमरे में आ गई हूँ और यहां पे भी में थोरे साफ सफाई कर रही हूँ पहले में यह आलना ठिक कर लेती हूँ यहां पे जो रोज का कप्रे ना वो सब इधर में ही रखा होता है दो दो के इधर में एरेंज करना पड़ता है और यह काम खतम होने के बाद मेरे क्लास्रूम का कोना में जहां से मैं अपना क्लास करती हूँ यह खत्म होने के बाद मैं अपना टैनिंग टेबल जो है वो साफ कर लेती हूँ अवे गिहां उर्ण के बाद मांने ंजसे लिए उसी नंपना की कित여 वे खत्रिंजबी और लेती हूँ लें शेकर स्क्टिर लेक झाला में मया लेकिती हूँ seasons झाल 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 तो अभी परच गया है 10.40 और मेरा सारा काम खतम हो चुका है और अभी मुझे ओफिस जा रहा है पागी का काम ममी करतेगी मुझे हम लोगों का नास्ता भी हो चुका है और अभी मुझे नाहाना भी है तयार होना है इसे लिए मैं फर्ट से नाहा के आती हूँ और आप लोगों से मिलती हूँ तो दिखें मेरा अभी नाहाना भी खतम हो चुका है और में अभी तयार हो जा रही हूँ ओफिस जाने के लिए कर दो में फंदाए लिए कर दो कर दो कर दो झाल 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 अभी में तयार हो गई हूँ और अभी में जा रही हूँ ड्यूटी पे और आप से मिलती हूँ में पापस आके प्रेंस आप भी राद के पॉने नोबस गई है और दो पहर को आते आते लेट हो गया था मुझे और फिर आने के बाद में खाना काके थर टे रेस्ट किया और फिर उट की इतना सारा काम था ना कि टाइम नहीं मिला पाम खतम करके अभी में कीचन पे आ गई हूँ ममी को देखते हैं मुमी और में खुद मिलके क्या बनाते हैं तो लेट्स सी मां अब क्या बना रही है अब ही ज़्यादा खुछनी बनाएगा विर्दी बॉल बनाएगा और अग मेरा फुछ बनाएगा मैं स्रवडिन कह बनाएगा अब आप तो लेजसा है Oo स्रव到 बोल को लिया अभी बेंदी कह बएखते हैं catastा deepest स्रवडिन कह बनाएगा फुछ आप्यादा खुछनी बनाएगा म्हें रही दिटी आनता है? स्रवडिन कह बनाएगा नहीं दिनको ओनाएगा institute तो अच्छा ठीक है तो मम्मी बोल रही है कि आज लेटिस फिंगर बॉयल बना रही है और फिर बिनका एक सब्ची बना रही है चेलिए देखते है तो यहां बिंडी बन रही है और इस प्रेशर पुकर में अभी चावल बनेगा मेरे ममी अभी शावल साफ कर रही है जाइस पुरा मत मानियेगा हम लोग को फुक्षें ना ओख खोथ छोटा है तो पीस जच्मत किजिए और अबेरी के बिखाते हो में और में और में के ऐसे खाना पकाता है तो इधर में अलू फ्राइब यहां पर सब्जी के लिए अलू फ्राइब हो रही है हल्लो फ्राइब हो जाने के बाद में सोयबी फ्राइब कर लेती हूं इसके बाद मम्मी एक करहाई में तेल डाल देती है गरम होने के लिए जब तेल गरम हो जाए उसमें एक सुखा मिर्श तोर के डाल देती है और साथ में पांच फोरन जो कहते हैं वो भी डाल के तेश पत्ता डाल कर थोरा बुन लेती है और फिर उसमें फ्राइ हुआ आलू भी मिक्स कर देती है और थोरा मिला लेती है और साथ में हरे मिर्च का पेस्ट मिलाकर थोड़ा नमक, जीरा पाउडर, थोड़ा हल्दी पाउडर जो पहले भी हल्दी डाल चुके थे, इसलिए थोड़ा कम हल्दी पाउडर मिलाकर और फिर रैच चिली पाउडर मिलाकर थोड़ा बुन लेती है और फिर थोड़ा बुन जाने के बाद मम्मी इसमें जरूरत के हिसाब से थोड़ा पानी मिलाकर फिर बॉयल होने के लिए छोड़ देती है और फिर थोड़ा उबाल आ जाने के बाद मम्मी इसमें सोया बिन भी डाल कर और फिर थोड़ा गसम गरब मसाला एट कर देती है और स्वाब बिन का सबजी तयार हो जाती है तो हमलोग राट का दीनर रेडी हो गया और ऑभी मम्मी काम खतम हो गया मम्मी और हम लोग ख़ाएंगे और पापा बी है घर में तो मम्मी पापा सब मिल के घर मेंगे तो आजका वीडियो में इधर पे उन्ट करते हूं बाबाबाऔ